जय श्री कृष्णा, हर हर महादेव, कैसे हैं आप सभी? आप सभी को रंग पंचमी की हार्दिक शुभकामनाएँ। चैत माह की कृष्ण पक्ष की पंचमी तिथि, यानी कि होली के पाँच दिन बाद रंग पंचमी का त्यौहार मनाया जाता है। इस साल रंग पंचमी का त्यौहार 30 मार्च शनिवार के दिन मनाया जाएगा। इस दिन को ईश्वर की कृपा प्राप्ति के लिए बहुत ही खास माना जाता है। मानते हैं आप सब कि रंग पंचमी के दिन भगवान श्री कृष्ण ने राधा रानी के साथ होली खेली थी। हमारी सुंदरी राधा रानी के साथ अपने पापों को दूर करना चाहते हैं तो इस रंग पंचमी पे ज़रूर से ज़रूर ये खास उपाय अपनाएँ, जीवन में को अपने सुख समृद्धि से भर दें। <clears throat> रंग पंचमी का त्यौहार बहुत ही ज़्यादा खास होता है, इसलिए कि ये जो रंग पंचमी होती है इस पे देवी देवताओं की ये पंचमी तिथि है जिस पे कि भगवान स्वयं होली खेलने इस धरती लोक पर पधारते हैं। तो चैत माह के कृष्ण पक्ष की पंचमी तिथि की शुरुआत 29 मार्च को रात आठ बजकर बीस मिनट पर हो रही है। वहीं इस तिथि का समापन 30 मार्च को रात नौ बजकर तेरह मिनट पर होगा। ऐसे में उदय तिथि के अनुसार रंग पंचमी का त्यौहार 30 मार्च शनिवार के दिन मनाया जाएगा। तो देवताओं के साथ होली खेलने का समय सुबह सात बजकर छियालीस मिनट से सुबह नौ बजकर उन्नीस मिनट तक रहने वाला है। आप जानते हैं इस दिन आपको किस प्रकार से विधि विधान से पूजा आराधना करनी चाहिए। अगर जीवन के समस्त कष्टों को दूर करना चाहते हैं तो रंग पंचमी के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि करें, उससे निर्वृत हो जाएँ। इस दिन अगर आप व्रत रख सकते हैं तो अति उत्तम है, अगर व्रत नहीं रख रहे तो कोई बात नहीं। आप अपने पूजा स्थल पर एक चौकी बिछा लें, लाल कपड़ा रखें, उसके ऊपर आप राधा कृष्ण की प्रतिमा, फोटो, विग्रह जो भी हो वो रखें, नहीं तो आप श्री लक्ष्मी नारायण की भी रख सकते हैं। इसके बाद आपने एक तांबे का पात्र लेना है, उस तांबे के पात्र में आपने जल भरना है और उसमें कुछ बूंदें गंगा जल की अवश्य मिलाएँ और साथ में एक चुटकी हल्दी भी मिला दें और एक चुटकी आपको लाल गुलाल चाहिए वो मिला देना है आपने। भगवान की आपने पूजा आराधना करनी है, कुमकुम हल्दी तिलक चंदन लगाएँ, गुलाब के पुष्प अर्पण करें, खीर का भोग लगाएँ। अगर आप माँ लक्ष्मी की पूजा आराधना करें तो बताशे ज़रूर चढ़ाएं, साथ में गुड़ चने का भोग लगाएं, राधा कृष्ण को फूल माला पहनाएं, माता लक्ष्मी और भगवान श्री विष्णु की पूजा आराधना करें तो उन्हें भी आप जिस भी देवी देवता की पूजा आराधना करें बहुत ही विशेष तरीके से आज के दिन पूजा आराधना करें और साथ में आज के दिन गुलाल भी ज़रूर चढ़ाएं। आज के दिन आप देवताओं के साथ होली ज़रूर खेलें। अपने जीवन के अंदर रंग भरना चाहते हैं तो देवताओं के साथ इस रंग पंचमी पे होली का अवसर ज़रूर मनाएं। <clears throat> अब आपकी जब पूजा आराधना हो जाए तो अगर आपके घर में नेगेटिविटी बहुत ज़्यादा है, कलह बहुत ज़्यादा रहता है, तो जो आपने तांबे का पात्र भर के रखा था और उसके अंदर जो जल था उस जल का छिड़काव अपने पूरे घर में करें। अपने दुकान पे करें, व्यापार स्थल पे करें, अपने मुख्य दरवाजे पे करें, मतलब आपने पूरे घर में उसका छिड़काव करना है और बचे हुए जल को आपने तुलसी में डाल देना है। शनिवार के दिन पर ये रंग पंचमी, तो इस दिन पीपल के वृक्ष में जल चढ़ाना बिल्कुल भी ना भूलें। अपने पितरों को भी प्रसन्न करें साथ में और देवताओं को, इसलिए कि पीपल के वृक्ष में तीनों देवताओं का वास होता है। माँ लक्ष्मी साक्षात भगवान श्री विष्णु के साथ वास करती हैं, तो ज़रूर से ज़रूर पीपल के वृक्ष की इस दिन पूजा आराधना करें। अब मैं आपको बता दूं कि रंग पंचमी का त्यौहार क्यों मनाया जाता है और ये विशेष क्यों होता है। हमारी पौराणिक कथाओं के अनुसार कामदेव ने भगवान शिव के ध्यान को भंग करने का प्रयत्न किया। तब शिव जी ने क्रोधित हो गए और उन्होंने कामदेव को भस्म कर दिया। तब कामदेव की पत्नी देवी रति और अन्य देवताओं के प्रार्थना करने पर महादेव ने कामदेव को पुनः जीवित कर देने का आश्वासन दिया। इस पर सभी देवतागण प्रसन्न हुए और उन्होंने रंगोत्सव मनाया। इसीलिए यह माना जाता है कि रंग पंचमी के अवसर पर देवी देवता धरती पर आकर रंग गुलाल या अबीर से होली खेलते हैं। तो आप सभी समझ गए होंगे कि ये विशेष दिन क्यों होता है। जब कामदेव को भस्म कर दिया और उन्हें फिर से पुनः जीवित किया, तो यह वो दिन है। जीवन के कैसे भी कष्ट और संकट हो, उन्हें दूर करने का इससे अच्छा दूसरा दिन नहीं हो सकता। आपने होलिका दहन की राख तो रखी होगी, उस राख का आज विशेष अचूक टोटका ज़रूर करें। उसे अपने घर में ज़रूर छिड़कें, अपने व्यापार स्थल पर ज़रूर छिड़कें। इससे आपके घर में किसी भी प्रकार की अगर नकारात्मक शक्तियाँ अवश्य दूर होंगी, नेगेटिविटी ज़रूर दूर होगी। अगर आपने होलिका दहन की राख रखी है, उसे आप चांदी के ताबीज़ में भरकर ज़रूर से ज़रूर धारण करें, बच्चों को धारण करें। किसी भी प्रकार की नकारात्मक शक्तियाँ आपसे कोसों दूर हो जाएंगी। आज के दिन अगर आप आपके दाम्पत्य जीवन में प्रेम नहीं है, स्नेह नहीं है या धन से जुड़ी कोई समस्या चल रही है, तो आज के दिन आप लाल गुलाब की फूल माला किसी भी राधा कृष्ण मंदिर में जाएं, वहां अर्पण करें और साथ में नौ गुलाब के फूल आपने माँ लक्ष्मी को ज़रूर अर्पण करने हैं। साथ में आज एक टोटका करें, आप एक बांसुरी लें, उस बांसुरी में आपने लाल गुलाल या पीले रंग का गुलाल अच्छे से भर देना है और उसे फिर लाल कपड़े में बांध के आपने राधा कृष्ण मंदिर में रख कर आना है, अपनी मनोकामना इच्छा बोलते हुए। इस तरह से करने से धन से जुड़ी समस्या या कोई भी समस्या आपके जीवन में चल रही है वो अवश्य दूर होती है। आज के दिन आपने गुलाल ज़रूर राधा कृष्ण को अर्पण करना है अगर दाम्पत्य जीवन में प्रेम चाहते हैं तो। आज के दिन आप माँ लक्ष्मी को लाल रंग का गुलाल अर्पण करें और एक शंख ले लें। शंख जो दक्षिणावर्ती शंख अगर आपके पास घर में रखा है आप वो भी ले सकते हैं और उसको भी आपने इसी गुलाल में रख देना है। और फिर आपने कनक धारा स्त्रोत का पाठ करना है और फिर धन संपदा से जुड़ी जो भी समस्या है वो बोलनी है और इसकी पोटली बनाकर इसे अपने तिजोरी में रख देना है।
आपने एक खास उपाय मैं आपको बताऊंगी, इस दिन ज़रूर से ज़रूर कीजिए। अगर धन से जुड़ी ऐसी भी समस्या वो अवश्य दूर होगी। आज के दिन आप एक पीले रंग का कपड़ा ले लें, इसमें आप चांदी का सिक्का लेंगे तो अति उत्तम होगा। चांदी का सिक्का नहीं है तो फिर आप एक रुपये का सिक्का ले लीजिए और आपने लेना है पांच हल्दी की गांठ। इन्हें आपने इसके अंदर रख के पोटली बना लेनी है। अब आपने पूजा स्थल जो मैंने आपको पहले चौकी बताई थी वहीं पर आपने माँ लक्ष्मी को ये पोटली अर्पण करनी है और एक शुद्ध देसी घी का दीपक जलाना है और ये दीपक कम से कम पूरे दिन जले। और उसके बाद जब ये दीपक शांत हो जाए, जब ठंडा हो जाएगा, तब आपने इस पोटली को उठा लेना है और इसे उठाकर अपने धन धान्य स्थान पर रख दीजिए और उसकी वृद्धि की प्रार्थना कीजिए। जो भी धन से जुड़ी समस्या है वो अवश्य ही दूर होंगी। आज के दिन आप माँ को बताशे का भोग ज़रूर लगाएं और उन बताशों को आपने बाद में करना क्या है, आप नौ बताशे का भोग लगाएं और फिर उन्हें आपके घर में अगर कोई व्यक्ति बुरी आदत, संगत या किसी तरह की किसी चीज़ से परेशान है, किसी नेगेटिविटी से परेशान है, उसकी वो आदत नहीं छूट रही है, तो वो जो नौ बताशे आपने माँ लक्ष्मी को अर्पण किए हैं वो आप उठा लें और उसके सर से सात बारी एंटी क्लॉकवाइज घुमाएं और इसे घुमा के फिर चले जाएं आप पीपल के वृक्ष के पास। वहाँ पे जाकर आपने इस पे थोड़ा सा सरसों का तेल मिलाना है और इन्हें क्रश करके वहीं पर पीपल के वृक्ष की जड़ के पास छोड़ देना है। इस तरह से आपने कम से कम इस शनिवार से ये उपाय शुरू करेंगे, सात शनिवार ये उपाय करेंगे, उस व्यक्ति की जो भी बुरी आदत है, कोई भी नेगेटिविटी है, बिल्कुल दूर हो जाएगी। ये जो रंग पंचमी का उत्सव मनाया जाता है, इस दिन आप अपने जीवन के समस्त कष्टों और परेशानियों को दूर कर सकते हैं। आज के दिन आप एक पंचमुखी दीपक अपने घर में जलाना बिल्कुल भी ना भूलें। देखिए, पंच मतलब कि रंग पंचमी, तो पांच मुखी दीपक बनाना है और दीपक आप जब बना रहे हैं आटे का दीपक बनाएं, इसमें शुद्ध देसी घी डालें, लाल बत्ती का प्रयोग करें और इस दीपक में हल्दी ज़रूर से ज़रूर डालें। आपने इसके अंदर हल्दी डालनी है एक चुटकी और साथ में एक लौंग का जोड़ा डाल दें और इस दीपक को आप अपने घर के मंदिर में जलाएं। जला के इसे फिर पूरे घर में घुमाएं और घुमाते हुए घर से बाहर चले जाएं और इस दीपक को ले जाकर चौराहे पर रखाएं। आपके घर की जितनी भी नकारात्मक शक्तियां हैं, जो भी बलाएं हैं, जो भी कुछ तंत्र मंत्र क्रिया हुआ है, वो सब का सब दूर हो जाएगा। इस तरह से प्रार्थना करते हुए इस दीपक को प्रज्वलित करके और पूरे घर में घुमाते हुए ले जाके चौराहे पे बीच में रखकर चले आए। ये उपाय आपने सूर्य अस्त के बाद करना है। आप अपनी सहूलियत के हिसाब से जब आपको लगे कि हाँ भी हमें कोई नहीं देख रहा और आपको लगता है कि आप इस समय इस चीज़ को कर सकते हैं, तब आप इस दीपक को प्रज्वलित करें। छोटा सा अचूक सा उपाय है, ज़रूर से ज़रूर ये छोटे छोटे उपाय जो मैंने आज आपके साथ शेयर किए हैं, इन्हें अपनाकर आप धन से जुड़ी हुई कोई भी समस्या या जीवन में कैसी भी कष्ट परेशानी चल रही है वो दूर होगी। और रंग पंचमी के दिन देवताओं के साथ ज़रूर होली खेलें। होली की आप सबको हार्दिक शुभकामनाएं। देवताओं के साथ खेल के अपने जीवन को रंगों से भर दें। जय श्री कृष्णा, हर हर महादेव।